हात्रस गैंग रेप केस को लेकर उत्र प्रदेश की योगी सरकार ने सक्त रुक अपना लिया है सीएम योगी ने दोशियों को जल से जल भविशे के लिए उधारन प्रस्तूत करने वाला डंड देने की बात कहीं है वहीं प्रात्मिक जांच रिपोर्ट के आधार पर मुझूदा SP, DSP, इंस्पेक्टर समेत पांच पूलिस कर्मियों को सस्पेंड कर दिया गया है इन पांच निलंबित पूलिस कर्मियों की लिस्ट में हातरस SP विक्रांतवीर, सीयोर रामसवत, इंस्पेक्टर दिनेश कुमार वर्मा, SI जगवीर सिंग और हेड कॉंस्टेबर महिश पाल का नाम शामिल है SI के रिपोर्ट के अधार पर राजसरकार दौरा की गई इस कारवाही के बाद अब विनित जैसवाल को हातरस का नया SP बनाया गया है इसके साथ ही दोना पक्षो समेथ अधिकारियों का भी नार्को टेस्ट करवाया जाएगा बताया चारा है कि जिस परकार हातरस परशासन ने इस पूरे मामले को हैंडल किया है उससे मुखे मंतर योगी अधितेनाद बेहद नराज है और इसलिए देशाम अधिकारियों की रिपोर्ट सी एम ऑफिस मंगवाई गई थी जिसके बाद योगी सरकार ने यह फैसला सुनाया है इस पूरे केस में हातरस के जिलादिकारी प्रवीन कुमार और एसपी ने जिस तरह से कारेवाई की है उसके बाद से ही वो निशाने पढ़े डियम प्रवीन कुमार पर तो गैंगरे पिडिता के परिवार ने गंभीर आरोप भी लगाए है पिडिता के परिजनों ने परशासन पर धमकाने और दबाव डालने का आरोप लगाया है आपको बता दे कि गुरुवार को एक वीडियो सामने आया जिसमें हातरस के डियम पिडित परिवार को धमके देते हुए दिख रही है हातरस के डियम कह रही है कि मीडिया वाले तो चले जाएंगे लेकिन परशासन को यहीं रहना है हातरस के पित पईवार का कहना है कि उनको धमकाया जा रहा है कि इसको रफ़ा दफ़ा करने के लिए दबाब डाला जा रहा है आप भी सुने ये ओडियो जा रहा है कि इस मतलब रफा रफा हो जाएगा ये सब दिखा देंगे बमनी को लटे सी इस वीडियो पाना रखी है जो उस टाइम में वहाला थे जो जो मन में आरा वो सब लोग बोले जा रहे हैं इस अ करके अब यह लोग मैं आरे नहीं देंगे जिए अब बहुत जाता है अधिकारियों पर गास गिरने के बाद प्रिंका गांधी ने ट्विट कर कहा कि कुछ मोहरू को सस्पेंड करने से क्या होगा हातरस की पिडिता उसके परिवार को भीशन कस्ट किसके ओडर पर दिया गया हातरस के डियम एसपी के फोन रिकोर्ड पब्लिक किये जाए मुख्यमंत्री अपनी जिम्मेदारी से हटने की कोशिश ना करें देश देख रहा है सीम योगी इस्तिफा दो कर दो कर दो